Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. हम लोग कर रहे हैं Commercial Law. Commercial Law का आज का हमारा टॉपिक है Performance Of Contracts. चलिए शुरू करते हैं। जब भी हम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं किसी दूसरी पार्टी के साथ तो उस कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करना होता है, ठीक है। जब वो कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म होता है तो ही वो कॉन्ट्रैक्ट जो है, अ, ख़त्म माना जाता है, कंप्लीट माना जाता है, ठीक है जी। ए पार्टी कहती है कि मैंने स्कूटर सेल करना है, बी कहती है मैंने पेमेंट करनी है, तो ए पार्टी स्कूटर डिलीवर करेगी और बी उसकी पेमेंट करेगी, तो हम ये मानेंगे कि जो कॉन्ट्रैक्ट है वो कंप्लीट हो गया है, या ये मानेंगे कि Performance Of Contract हो चुकी है, ठीक है। या अगर प्रोमिसोर, ठीक है, कुछ करता है, डज और ऑफर टू डू, या ऑफर कर रहा है कि मैं काम कर दूं, मैं स्कूटर डिलीवर कर दूं, जब उसने ऑफर कर दी तो it means कि उसकी साइड की परफॉर्मेंस हो चुकी है। हम ये कहेंगे कि ए ने अपनी परफॉर्मेंस दे दी है। अगर बी कहता है नहीं अभी नहीं आपने डिलीवर करना, तो it means कि बी की ओर से कॉन्ट्रैक्ट रुका हुआ है, ना कि ए की ओर से। अगर A does delivery of the scooter देता है या offer to do, then on the part of A contract is performed. अब आगे आता है जो परफॉर्मेंस है वो दो तरह की है। एक तो है एक्चुअल परफॉर्मेंस। एक्चुअल परफॉर्मेंस क्या है, ठीक है। एक्चुअल परफॉर्मेंस मतलब जो उसने कहा था, प्रॉमिस किया था कि मैं ये काम करूंगा और उसने वो काम कर दिया, it is the actual performance, ठीक है ना। ए ने कहा था मैं स्कूटर डिलीवर करूंगा, ए ने स्कूटर डिलीवर कर दिया, it is the actual performance, ठीक है। अब बी ने उसकी पेमेंट करनी थी, बी ने पेमेंट कर दी है, this is called actual performance, जिसमें दोनों पार्टीज ने अपने हिस्से का काम कर दिया है, उसे हम कहेंगे एक्चुअल परफॉर्मेंस। अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस क्या है? जब promisor offer his obligations at proper place and time, but promisee does not accept the performance. Promisor ने तो ऑफर की थी ना, प्रोमिसी ने उसे एक्सेप्ट नहीं किया, तो उसे अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस कहा जाएगा। ए ने कहा कि मैं स्कूटर डिलीवर करने के लिए तैयार हूँ, ठीक है, जो उसने डेट मेंशन थी उस डेट पे तैयार है। बी कहता है रुक जाओ, अभी मैंने स्कूटर नहीं लेना, कोई काम आ गया, कोई प्रॉब्लम आ गई, तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे, there is a attempted performance.
पहले क्या थी? एक्चुअल परफॉर्मेंस। उसमें क्या था कि जो दोनों पार्टीज की ऑब्लिगेशंस है वो उसे पूरा कर रहे हैं। The, uh, when promisor has done what he promised to do, it is known as actual performance. जब वो अटेम्प्ट कर रहा है तो उसे क्या कहेंगे? Attempted performance. अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस में जो प्रोमिसोर है उसने अपने हिस्से का काम कर दिया है, बट प्रोमिजी ने उसे रोका है, तो प्रोमिजी ने अपने हिस्से की परफॉर्मेंस नहीं दी है। तो अगर ब्रीच Of Contract होती है तो प्रोमिजी जो है वो डैमेजेस पे करेगा। क्यों? क्योंकि, अ, प्र-, प्रोमिसोर ने अपने हिस्से की परफॉर्मेंस दे दी है। ऑफर ऑफ परफॉर्मेंस और टेंडर उसी तरह से है जैसे अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस है। इसमें प्रोमिसोर जो है उसने ऑफर की है, ऑफर फॉर परफॉर्मेंस की है, ठीक है, बट उसकी जो ऑफर है उसको रिफ्यूज़ कर दिया गया है, ठीक है। तो हम कहेंगे कि प्रोम-, प्रोमिसोर जो है उसने अपने हिस्से की परफॉर्मेंस कर दी है, he is not liable for the non performance of the contract, वो, अ, इसके लिए लायबल नहीं माना जाएगा, ठीक है जी। तो, अ, टेंडर क्या हो गया? जिसमें प्रोमिसोर है उसने अपने हिस्से की परफॉर्मेंस कर दी है, ठीक है। तो वैलिड के लिए ज़रूरी है कि ये जो पार्टी है इसकी ओर से परफॉर्मेंस होनी चाहिए, ठीक है। जैसे ए ने जो गुड्स डिलीवर करनी थी वो गुड क्वालिटी की, अ, गुड्स जो है प्रोड्यूस कर ली हैं, और बी से कहा है कि मैंने गुड्स तैयार कर दी। अब बी कहता है कि मैंने अभी डिलीवरी नहीं लेनी है, तो यहाँ पे ए की तरफ से क्या माना जाएगा? ऑफर ऑफ परफॉर्मेंस मानी जाएगी। अब ऑफर ऑफ परफॉर्मेंस की इसेंशियल्स क्या हैं? फर्स्ट है कि इट मस्ट बी अनकंडीशनल। जो वो ए कह रहा है कि मैंने स्कूटर सेल करना है, बी कहता है मैंने खरीदना है। ए ने ऑफर किया स्कूटर सेल करने के लिए, तो इसे हम टेंडर कहेंगे। अब वैलिड टेंडर तभी होगा अगर वो जो ऑफर कर रहा है वो अनकंडीशनल हो। अब जो स्कूटर डिलीवर करना है उसमें वो किसी तरह की कंडीशन तो नहीं लगा रहा। अगर वो कंडीशन लगा रहा है तो हम ये नहीं कहेंगे कि ए जो है वो डिस्चार्ज हो गया। पॉइंट समझ के, अगर ए सिंपल ऑफर कर रहा है कि मैं स्कूटर बेचने को तैयार हूँ, बी कहता है कि अभी मैं खरीदने को तैयार नहीं हूँ, तो यहाँ पे ए ने अपने हिस्से की परफॉर्मेंस कर दी है, बी ने नहीं की है। कल को बी स्कूटर नहीं खरीदता, ए उसे स्यू कर सकता है। Point clear. अब ए ने जो डिलीवरी की कंडीशन है, अ, जो स्कूटर डिलीवर करना है उसके लिए कोई कंडीशन रख दी है, तो जहाँ पे कंडीशन रख दी है तो बी ने उसे मना कर दिया, तो यहाँ पे जो नॉन परफॉर्मेंस है वो बी की नहीं मानी जाएगी, किसकी मानी जाएगी? ए की मानी जाएगी।
पॉइंट क्लियर है? अगर ए ऑफर कर रहा है परफॉर्मेंस के लिए, वो जो ऑफर है वो क्या होनी चाहिए? अनकंडीशनल होनी चाहिए, मींस उस पर किसी तरह की कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे हम लोग केस करते हैं। केस ये है कि पी ने दो आइटम्स के बदले एक सिंगल चेक दे दिया, ठीक है। चेक उसने क्या दिया? सिंगल दिया। आइटम्स दो हैं, जिसमें से एक तो अभी ड्यू है, एक कुछ देर बाद ड्यू है, आफ्टर सम टाइम, ठीक है। अब चेक उसने सिंगल दे दिया, ठीक है। अब बी या तो दोनों, अ, जो आइटम्स है दोनों के लिए उसे एक्सेप्ट करेगा या फुली रिजेक्ट करेगा। अब बी ने जो है ऑब्वियस है कि अनकंडीशनल होगी ना, यहाँ पे जो पी ने चेक दिया वो क्या हो गया? कंडीशनल हो गया। तो इस केस में जो प्रोमिजी है वो उसे रिजेक्ट कर सकता है। अगर वो रिजेक्ट करता है तो उसका कसूर नहीं है, गलती किसकी है? पी की है। उसको जो अभी ड्यू अमाउंट है उसका चेक देना चाहिए था, ठीक है जी। तो उसने जो परफॉर्मेंस की है वो क्या की है? कंडीशनल की है। जो ऑफर की गई है, offer of performance proper time और प्रॉपर प्लेस पे होनी चाहिए। अगर वो प्रॉपर टाइम पे नहीं है तो हम ये वैलिड ऑफर नहीं मानेंगे। हुआ क्या, ए ने किस बी को जो चेक देना था वो फर्स्ट जून को देना था, विद इंटरेस्ट देना था। फर्स्ट जून को विद इंटरेस्ट देना था, ठीक है, जून तक का इंटरेस्ट देना था। ए बी को ऑफर कर रहा है फर्स्ट मई को जो चेक देना है विद इंटरेस्ट, वो मई तक का इंटरेस्ट दे रहा है। तो यहाँ पे नॉट एट प्रॉपर टाइम है, ए जो ऑफर ऑफ परफॉर्मेंस कर रहा है नॉट एट प्रॉपर टाइम, तो यहाँ बी क्या कर सकता है? रिजेक्ट कर सकता है। तो ये नहीं माना जाएगा कि ए ने परफॉर्मेंस कर दिया है, ए की परफॉर्मेंस को वैलिड परफॉर्मेंस नहीं माना जाएगा। थर्ड पॉइंट आ गया, the person to whom the tender is made must be given reasonable opportunity. जो, अ, इंस्पेक्शन ऑफ गुड्स, अब जो पर्सन ऑफर कर रहा है, ऑफर ऑफ परफॉर्मेंस कर रहा है, एक तो मतलब कि offer of performance reasonable time के अंदर होनी चाहिए, ये नहीं है कि आफ्टर आप वर्किंग आवर्स कर रहे हो, ठीक है। दूसरा जो ऑफररी है, प्रोमिजी है, उसको मतलब कि गुड्स चेक करने की अपॉर्चुनिटी देनी ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप उसको इंस्पेक्शन ऑफ गुड्स की अपॉर्चुनिटी नहीं देते हो, आप ऑफर तो कर दी उसने, गुड्स तो दे दी ऑफरर ने, है ना, बट उसे क्या किया, बॉक्स में बंद कर दिया। अब बी को कहा कि तूने खोलना नहीं है, बस जस्ट इसकी डिलीवरी ले लो विदाउट ओपनिंग द बॉक्स। तो यहाँ पे ऑफरर क्या कर रहा है, उसको अपॉर्चुनिटी ऑफ इंस्पेक्शन नहीं दे रहा, तो इसे वैलिड ऑफर नहीं कहा जाएगा। It is not a valid offer, not a valid offer. Point clear है। तो वैलिड ऑफर के लिए ज़रूरी है कि ऑफररी को गुड्स की इंस्पेक्शन का मौका दिया जाए।
The tender must be whole not of the part. जो आप ऑफर कर रहे हो, ये नहीं है कि आप हाफ या इन पार्ट्स कर रहे हो, फुल जो भी है आपने होल, अ, कॉन्ट्रैक्ट की ऑफर करनी है। अगर आप पार्ट्स में करते हो, इंस्टॉलमेंट्स में करते हो, तो वो वैलिड ऑफर नहीं है। वैलिड ऑफर नहीं है तो क्या होगा, ऑफरर ही उसे रिजेक्ट कर सकता है। Point clear. तो ए ने ऑफर की है, ए ने थाउजेंड बेल्स जो है बी को डिलीवर करनी है, तो ए ने थाउजेंड बेल्स की बजाय वो कहता है कि मैं पाँच पाँच सौ करके दो बार डिलीवर करूँगा, तो यहाँ पे जो है बी चाहे तो उसे रिजेक्ट कर सकता है because it is not a valid offer of performance. Next है tender must be in proper form. Proper form में होना ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर प्रॉपर फॉर्म का मतलब है कि जो मनी है उसको करंट कॉइन्स में ही पे करना है, ठीक है। अगर आपने मनी जो है इन करेंसी पे करने का, अ, प्रॉमिस किया है और बाद में आप उसको चेक देते हो तो it is not a valid offer, ठीक है जी। पॉइंट क्लियर है। The tender must be made to a proper person. सही पर्सन को जो है ऑफर करनी है। आपने ऑफर बी को करनी है तो बी को ही करोगे, कॉन्ट्रैक्ट बी के साथ की है तो ऑफर भी बी के साथ करोगे। ये नहीं है कि आप सी को ऑफर कर रहे हो कि बी को कहो, ठीक है, सी से कह रहे हो कि बी को कहे कि जाके चीज़ की परफॉर्मेंस ले ले, नहीं। The tender must be made to the proper person. तो यहाँ पे प्रॉपर पर्सन कौन है, बी, जिसके साथ आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है, ठीक है। The tender for the delivery of the goods must be for the quantity and quality जो भी कॉन्ट्रैक्ट में बताई गई है, ठीक है जी। तो con-, delivery of goods क्या होनी चाहिए, उसी क्वालिटी की, उसी क्वांटिटी की होनी चाहिए जो कि कॉन्ट्रैक्ट में बताई गई है। अगर वो क्वालिटी प्रॉपर नहीं है या क्वांटिटी प्रॉपर नहीं है तो उसे वैलिड ऑफर नहीं कहा जाएगा। It is not a valid offer. समझ के क्लियर है जी। तो यहाँ पे ये पॉइंट है कि जो डिलीवरी है वो प्रॉपर क्वालिटी की होनी चाहिए। अगर क्वालिटी अच्छी नहीं है तो ऑब्वियस है कि ऑफरर ही उसे रिजेक्ट कर सकता है। अगर क्वांटिटी पूरी नहीं है, आप कहते हो थोड़ी सी चीज़ अब ले लो, थोड़ी बाद में ले लेना, even then that is not a, uh, valid offer. अगर ए ने जो कॉन्ट्रैक्ट किया है वो, अ, किसके साथ किया है, एक फर्म के साथ किया, उस फर्म के तीन पार्टनर है बी, सी और डी। अब ए जो है इनमें से किसी एक को ऑफर कर रहा है परफॉर्मेंस की, तो ये माना जाएगा कि तीनों को की गई है और उसे वैलिड ऑफर माना जाएगा। पॉइंट क्लियर कि अगर जो है ज्वाइंट प्रॉमिसी हैं तो उनमें से किसी एक को अगर ऑफर की जाती है तो उसे वैलिड ऑफर माना जाएगा।
अब हमने जो पॉइंट यहाँ तक किया उसमें ये था कि प्रोमिसोर ने तो ऑफर की है, प्रोमिसी ने उसे रिजेक्ट कर दिया। अब प्रोमिसोर ने अगर ऑफर की है, सही टाइम पे की है, सही क्वालिटी की है, सही क्वांटिटी की है, इवन देन उसको मतलब रिजेक्ट किया गया, तो क्या कंसिक्वेंसेस होंगे? तो प्रोमिसोर जो है उसके लिए लाइबल नहीं होगा। कल को प्रोमिसोर जो है परफॉर्मेंस के लिए लाइबल नहीं होगा। ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, क्योंकि प्रोमिसोर ने तो अपने हिस्से की परफॉर्मेंस दे दी है, तो जो प्रोमिसी है उसका अपना राइट जो है वो लूज हो जाएगा। यानी कि प्रोमिसी का अपना राइट की परफॉर्मेंस लेने का एक तो वो ख़त्म हो गया, दूसरा ये माना जाएगा कि प्रोमिसी ने कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा है और प्रोमिसी जो है वो डैमेजेस पे करेगा। क्लियर है जी? तो ये कंसिक्वेंसेस होंगे। अब आ गया कि कुछ कॉन्ट्रैक्ट ऐसे भी होते हैं जिनको परफॉर्म करने की ज़रूरत नहीं है। वो कौन से कॉन्ट्रैक्ट है जिनको परफॉर्मेंस की ज़रूरत नहीं है? If the parties to contract agree to novation, rescission और अल्ट्रेशन। अब ए और बी के बीच में एग्रीमेंट हुआ था कि ए कहता मैं स्कूटर सेल करूंगा, बी कहता है ठीक है मैं खरीदूंगा। अब दोनों पार्टीज ये चाहती हैं कि हम कोई नया कॉन्ट्रैक्ट बनाएं या जो पुराना उसमें कुछ अल्ट्रेशन करें या उसको ख़त्म कर दें। तो अगर दोनों पार्टीज ये सोचती हैं तो उस केस में कॉन्ट्रैक्ट को, पिछले कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा पॉइंट है कि when a voidable contract is rescinded. ठीक है, अब क्या था कि वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट था वो रिजाइंड हो गया, ख़त्म हो गया, तो उस केस में क्या होगा, उसको परफॉर्म नहीं किया जाएगा। अब इस कॉन्ट्रैक्ट में ए और बी के कॉन्ट्रैक्ट में ए ने क्या किया, कॉर्शियन अप्लाई किया, किस पे, बी पे अप्लाई किया है। अब बी ने क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ दिया। अब कॉन्ट्रैक्ट जब उसने तोड़ दिया, ख़त्म कर दिया, तो इसको परफॉर्म करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल था, एक ही पार्टी उसको कैंसिल कर सकती थी, तो उसने उसको कैंसिल कर दिया। Where the failure has been caused by promisee neglect, promisee की निग्लेक्ट की वजह से अगर परफॉर्मेंस फेल हो जाती है तो उस केस में भी परफॉर्मेंस की ज़रूरत नहीं है। ठीक है जी। नेक्स्ट है कि where the promisee dispense with remit performance by the prom. अगर ए ने कोई चीज़ परफॉर्म करनी है, ए ने आपको टेन थाउजेंड जो है बेल्स ऑफ कॉटन ट्रांसफ़र करनी है, बी उसे रिमिट कर देता है। रिमिट करना मतलब परफॉर्मेंस को कम करना। उसने आप ही कह दिया कोई ना ऐसे नहीं ऐसे कर लो। जब उसने उस परफॉर्मेंस को चेंज कर दिया, रिमिट कर दिया, तो एक तरह से उसने क्या किया, एक नया कॉन्ट्रैक्ट बना दिया, तो वो पुराना जो कॉन्ट्रैक्ट है वो कैंसिल हो जाएगा, उसको परफॉर्म करने की ज़रूरत नहीं है।
अब हमारा अगला टॉपिक है by whom contract must be performed. Contract perform कौन करेगा? सबसे पहले बाय द प्रोमिसोर, प्रोमिसोर खुद करेगा, प्रोमिसोर कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करेगा। ठीक है, तो जैसे ए ने कहा है, ए ने कहा है बी से कि मैं तुम्हारी जो, जो है पेंट करूँगा, पिक्चर पेंट करूँगा। अब ए ने प्रॉमिस किया है, ए प्रॉमिसोर हो गया, बी प्रॉमिसी हो गया, तो यहाँ पे उसने पिक्चर पेंट करने की बात की है, तो कौन पूरा करेगा? ए करेगा, ए पिक्चर पेंट करेगा, उसके बाद बी उसकी पेमेंट करेगा। तीसरा, दूसरा है बाय एजेंट। एजेंट जो है एजेंट भी परफॉर्म कर सकता है। हाँ जी, जो हमने फर्स्ट पॉइंट किया उसमें था कि प्रोमिसोर खुद जो है परफॉर्मेंस करेगा। कब? जब जहाँ पे स्किल की ज़रूरत है। अगर उसकी स्किल की ज़रूरत, पर्सनल स्किल की ज़रूरत नहीं है, जैसे ए कहता है कि मैं बी की पिक्चर पेंट करूँगा, यहाँ पे ए की पर्सनल स्किल है, उसकी जगह कोई और नहीं ले सकता। इसी तरह अगर ए कहता है कि मैं सिंगिंग परफॉर्मेंस करूँगा, तो यहाँ पे उसकी पर्सनल स्किल है जो कोई और नहीं कर सकता, तो यहाँ पे प्रोमिसोर ही परफॉर्म करेगा। बाय द एजेंट, जहाँ पे पर्सनल स्किल की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे जो है उसका जो एजेंट है वो भी परफॉर्मेंस दे सकता है। ठीक है, कई बार क्या होता है, जैसे ए ने कॉन्ट्रैक्ट किया बी के साथ कि मैं गुड्स डिलीवर करूंगा, अब ए जो है खुद उसका बिजनेस बहुत बड़ा, खुद डिलीवर नहीं करता, उसने एजेंट अपॉइंट किया तो उसके बिहाफ पे एजेंट जो है वो भी परफॉर्मेंस कर सकता है। बाय द रिप्रेजेंटेटिव, अगर तो मतलब कि रिप्रेजेंटेटिव, अगर तो पर्सनल स्किल की ज़रूरत है तो वहाँ पे लीगल रिप्रेजेंटेटिव परफॉर्म नहीं करेगा। ठीक है जी, अब ए ने प्रॉमिस किया है कि मैं बी की पिक्चर पेंट करूंगा, अब पिक्चर पेंट करने से पहले ए की डेथ होगी, अब उसका सारा बिजनेस लीगल, उसकी जो स्किल है वो हो सकता है कि उसके बेटे में ना हो, उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव में ना हो, तो यहाँ पे लीगल रिप्रेजेंटेटिव जो है वो परफॉर्म नहीं करेगा। पर अगर ए ने बी से कहा है कि मैं गुड्स डिलीवर करूंगा, और डिलीवरी से पहले उसकी डेथ हो जाती है और उसका सारा बिजनेस उसका बेटा संभाल रहा है लीगल रिप्रेजेंटेटिव, यहाँ पे ए के बिहाफ पे उसका बेटा जो है वो गुड्स की डिलीवरी कर सकता है। कहने का मतलब ये हुआ कि जहाँ पर्सनल स्किल की ज़रूरत है वहाँ रिप्रेजेंटेटिव काम नहीं करेगा, अगर पर्सनल स्किल की ज़रूरत नहीं है then he can do. Third person, अगर प्रोमिजी एक्सेप्ट करता है तो थर्ड पर्सन जो है वो भी कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म कर सकता है। अब डिपेंड किस पे कर रहा है, बी पे कर रहा है, प्रोमिजी पे कर रहा है कि प्रोमिजी उसकी परफॉर्मेंस को एक्सेप्ट करता है या नहीं करता। ठीक है, अगर उसको एक्सेप्टेबल है देन थर्ड पार्टी जो है it can perform the contract. Now who can demand the performance. अब पॉइंट ये अराइज होता है कि परफॉर्मेंस की डिमांड कौन करेगा? प्रोमिसोर कर सकता है, प्रोमिसोर खुद कर सकता है। ठीक है जी, ये किसकी परफॉर्मेंस की डिमांड? अगर प्रोमिसोर की डेथ हो चुकी है तो उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव कर सकता है, ठीक है, या थर्ड पार्टी भी कर सकती है। अगर जो है एक से ज़्यादा जने हैं then उनमें से कोई एक जो है परफॉर्मेंस की डिमांड कर सकता है, ठीक है जी। तो पॉइंट ये था कि कौन परफॉर्मेंस की डिमांड करता है, ठीक है। अब हुआ क्या कि A promise B to sell house to C, उसने बी से प्रॉमिस किया कि मैं सी को घर बेच दूंगा, ठीक है। अब ए ने घर नहीं बेचा तो क्या सी ए को स्यू कर सकता है? It is only B, ठीक है ना, who can enforce the demand. सिर्फ बी ए से कह सकता है कि तू जो है सी को घर सेल कर, ठीक है। तो थर्ड पार्टी कुछ केसेस में डिमांड कर सकती है, ज़्यादातर जिसके साथ हम एग्रीमेंट करते हैं वही परफॉर्मेंस की डिमांड कर सकता है, ठीक है जी। तो ये जो Performance Of Contract का Chapter है इसका जो हाफ पार्ट है हम नेक्स्ट video में करेंगे। तो ये जो क्वेश्चन बनता है आपका who can, uh, demand the performance by whom, ठीक है, और जो लेंथी क्वेश्चन है वो है Performance Of Contract and what are the essentials of a tender, ठीक है जी। तो video अच्छी लगी आपने video को Like करना है, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा share करें। Thank you.